हेलो ट्रेडर्स, टाइम हो रहा है 9:44। सर हम लोगों ने यहाँ पे 13,800 तक आसपास का लॉस बुक किया है आज। सबसे पहले मैं आपको बता दूं सर, मैंने स्टार्टिंग से मैंने ट्रेड लिया, अपॉर्चुनिटी आइडेंटिफाई किया, जैसा मैं जनरली करता हूँ। हम लोगों ने ट्रेड लिया था समवेयर अराउंड ये लेवल के आसपास। मार्केट एक चैनल फॉर्मेशन क्रिएट कर रहा था। यहाँ पे इस चीज़ को समझिएगा, स्टार्टिंग से मैंने बहुत कुछ समझाया, लेकिन मैंने देखा रिकॉर्डिंग ऑन ही नहीं था मेरा। सो इतना ज़्यादा ख़राब लगा मुझे कि इतना कुछ मैंने समझाया, ट्रेड किया, सब कुछ किया, बट रिकॉर्डिंग मैंने ऑन नहीं किया। मैंने जब देखा फाइनलाइज करके, सो मेरे को दिखा जो कंप्यूटर का रिकॉर्डिंग होता है ना, उसको मैंने ऑन ही नहीं किया था। बाकी मोबाइल का रिकॉर्डिंग मेरा ऑन था। सो उन सब चीज़ों को मैं दोबारा से आप लोगों को समझा देता हूँ। And I am really sorry traders, एक छोटा सा मिस्टेक मेरे से हुआ। वैसे आज दो मिस्टेक मेरे से हुआ, एक ट्रेड का मिस्टेक हुआ एंड दूसरा रिकॉर्डिंग का मिस्टेक हो गया मेरे से। यहाँ पे हम लोगों ने 38,800 का कॉल ऑप्शन को बाय किया था, बिकॉज मार्केट इस चैनल को काफ़ी अच्छे तरीके से रिस्पेक्ट कर रहा था। ओके, सो जब यहाँ पे मार्केट ओपन हुआ ना, ओपन होते ही हम लोगों ने एक चैनल का आइडेंटिफिकेशन निकाला जो कि हम लोगों का ये वाला है। ओके, देन हम लोगों ने देखा कि रिजेक्शन काफ़ी अच्छे तरीके से मार्केट ने दिया, इसीलिए हम लोगों ने कॉल ऑप्शन को बाय करने का ट्राई किया एक छोटा सा स्टॉप लॉस के साथ। लेकिन मार्केट ने सडनली इसको ब्रेक डाउन दिया, एक छोटा सा लॉस हम लोगों ने बुक कर लिया। मैंने स्क्वायर ऑफ किया था समवेयर अराउंड ये लेवल के आसपास, एंड हम लोगों ने यहाँ पे ऑलमोस्ट 650 क्वांटिटी प्लेस किया था। एंड जब मेरे को दिखा कि मैं यहाँ पे रॉन्ग हो चुका हूँ, तो इमीडिएटली मैं अपने ट्रेड को स्क्वायर ऑफ कर दिया। स्क्वायर ऑफ करने के बाद और ज़्यादा मार्केट ने फॉल किया। अगर मैं आपको दिखाऊँ ना, यहाँ पे परसेंटेज वाइज हम लोग ने ट्रेड लिया था ये लेवल के आसपास, ठीक है। ट्रेड लेते ही मार्केट ने ऑलमोस्ट 100 पॉइंट्स तक आसपास का फॉल, मतलब वही आपका 65,000 तक आसपास का हम लोगों का नुकसान हो जाता, जो नुकसान को सर हम लोगों ने यहाँ पे 13,800 में निकाल दिया। यहाँ पे देखिए एक बात है, हम लोगों का जो मैनेजमेंट है ना वो ये होता है कि अगर कभी हम लोग गलत हो जाए उस ट्रेड से, भागने के लिए हम लोग तैयार रहते हैं, छोटा सा लॉस करके हम लोग एग्जिट करने के लिए तैयार रहते हैं। एंड जब प्रॉफिट का दिन आता है ना तो बड़ा बड़ा प्रॉफिट हम लोग कैश ऑन कर लेते हैं। यही मेंटेलिटी आपको आपके अंदर में लानी पड़ेगी। बाकी मैं आपको दिखाता हूँ कि मैंने ऑर्डर प्लेस किया एंड कितना जल्दी मैंने स्क्वायर ऑफ कर दिया उस ऑर्डर को। आई होप आप लोगों ने देख लिया होगा। विद इन एक मिनट के अंदर में ही मैं अपने ट्रेड से बाहर निकल गया। एंड एक छोटा सा मिस्टेक हो गया कि मैंने पीसी का जो रिकॉर्डिंग है ना उसको मैंने ऑन ही नहीं किया था। मोबाइल का रिकॉर्डिंग ऑन था मेरा। जब मैंने वीडियो कंप्लीट किया ना तो मेरे को दिखा कि पीसी का रिकॉर्डिंग ऑन ही नहीं है। सो इसीलिए मैं आप लोगों को प्रॉपर तरीके से आज का जो सिनेरियो हुआ ना वो मैं आप लोगों को दिखा नहीं पाया। So I am really sorry, थोड़ा सा आप लोग यहाँ पे एडजस्ट कर लीजिएगा। एंड यहाँ पे एक और बहुत बड़ा लर्निंग पॉइंट है जो आप सब लोगों को समझना चाहिए।
सर यहाँ पे जो लाइंस हम लोगों ने ड्रॉ किया ना, जो आज जो हम लोगों ने ट्रेड किया था ना, उस ट्रेड में जो एक्यूरेसी होता है ना बहुत ज़्यादा हाई नहीं था। एंड इस टाइप का सेटअप में मैंने बहुत ज़्यादा काम भी नहीं किया था, बट फिर भी मैंने कैलकुलेशन के हिसाब से 650 क्वांटिटी लिया। एंड 650 क्वांटिटी लेने के बाद जब मैंने देखा कि मार्केट मेरे डायरेक्शन में नहीं जा रहा, एकदम से फॉल कर रहा है, मैं इमीडिएटली स्ट्रेट से निकल गया। एंड ये 13,800 तक के आसपास का लॉस हम लोगों को बुक करना पड़ा। अगर रिकॉर्डिंग ऑन रहता ना तो आपको और ज़्यादा मज़ा आता, बट क्या करूँ, रिकॉर्डिंग ऑन नहीं था, इसीलिए मेरे को दोबारा से रिकॉर्डिंग ऑन करके अभी सब कुछ मेरे को बोलना पड़ रहा है, एक्सप्लेनेशन देना पड़ रहा है।